पत्रकारिता की दिशा तो कहीं आ, किसी को तो गुमराह कर रहे हैं या खुद को गुमराह कर रहे हैं।
यस।
आज पानी के लिए नियोजन कुछ नहीं है।
हम्म।
पिछले गवर्नमेंट ने 408 करोड़ का जो योजना दिया वो 408 करोड़ का पूरा टोटली फेल था। मैं अभी भी दावे के साथ कहता हूँ वो योजना ये फेल है। भारतीय जनता पार्टी ने खांदा कॉलोनी में लेटर दिया कि डॉक्टर के खिलाफ वो संविधान मार्ग से आंदोलन करने वाले थे।
हम्म। अच्छा।
दो तीन दिन पहले डॉक्टर जाके किसी को मिले, लोक प्रतिनिधि को, आंदोलन बंद हो गया।
हाँ।
ये मेरा काम नहीं है। देख, कोई भी बाधा है, ये तो बाधा है ही, लेकिन ये बाधा का सकारात्मक रूप से क्या करना है ये सोचने की जिम्मेदारी अपनी है।
हम्म। यस।
लोग इतने नाराज है, इतने नाराज है कि पूछो मत। अगर गवर्नमेंट ने ये माफ कर दिया कि बाबा हमने कानून हटाया है, अभी तुमको अगर मांग के न्याय नहीं मिलता तो तुम ये शिवसेना स्टाइल, मनसे स्टाइल राड़ाबाजी करो, उसके खिलाफ कोई पुलिस केस नहीं बनेगी, तो लोग घर से मार निकल के इन लोगों को मारेंगे। सुधाकर देशमुख साहब को अगर बताना पड़ेगा इनको कहाँ बैठाना है, तो ये सबसे बड़ी शुगर फैक्ट्री है। ये बोलते बहुत है, काम नहीं करते।
हम्म। दोस्तों नमस्कार, tv1india के फेस टू फेस में आपका बहुत बहुत स्वागत है। किसी शायर ने लिखा है कि हौसला है तो रास्ता निकलता है और हवाओं का ओट लेकर भी चिराग जलता है। मेरे साथ एक आज ऐसी ही शख्सियत हैं जिन्होंने रायगढ़ में अपने हौसले के दम पर, अपने विजन के दम पर और अपने संघर्ष और सक्रियता के दम पर ऐसा कुछ कर दिखलाया है जो लोक प्रतिनिधि भी आजकल नहीं कर पा रहे हैं। मेरे साथ आज इस कार्यक्रम में रूबरू हैं वरिष्ठ पत्रकार, निर्भीक लेख अखबार के संपादक Kantilal Kadu जी। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार जी। जी जी
सर, सबसे पहला मैं सवाल आपसे यही पूछना चाहूंगा कि पत्रकारिता में 20 से ज़्यादा सालों से आप, 20 वर्षों से अधिक काल से आप काम कर रहे हैं, कैसा रहा पत्रकारिता का सफ़र? क्योंकि जो वो दौर था उसको आपने देखा है और आप नए दौर की वो पत्रकारिता को देख रहे हैं।
सर जी, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने टीवी वन के स्टूडियो में मुझे बुलाया और अ, मेरे जो कुछ अनुभव है वो अपन शेयर करेंगे।
यस।
अट्ठाईस से तीस साल हुए, जबकि एक नया इंटरेस्टिंग था जो प्रेस रिपोर्टर में काम करने का था, प्रेस में काम करने का।
हम्म।
एक प्रेस रिपोर्टर के लिए एक एक क्या बोलते हैं उसको, जो अभिमान की बात थी, स्वाभिमान की बात थी कि जो अपन कर रहे थे।
हम्म हम्म।
और उस टाइम पत्रकार के लिए इतना स्वाभिमान था कि लोग जैसे ही पत्रकार को देखते थे, प्रेस रिपोर्टर को सामने देखते थे, तो उसको नमन करते थे।
यस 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 बिल्कुल।
आज का माहौल अलग है शर्मा जी, आज तो गालियाँ पड़ती है लोगों को। ये तो मैं लोगों को उसका मतलब नहीं कहूँगा कि लोगों की कोई गलती है। मेरा ये कहना है कि पत्रकारिता की दिशा तो कहीं किसी को तो गुमराह कर रही है, खुद को गुमराह कर रही है। तो मैंने जब 93 94 में मेरे ख्याल से जो शुरुआत की, तो मेरे को हर दिन कुछ नया सीखना या नया पढ़ने को मिलता था।
यस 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 हम्म हम्म।
कई लोग मिलते थे, कई राजनीतिक लोग मिलते थे, कई ऑफिसर से बात करने को चांस मिलती थी, किसी का इन्टरव्यू करते थे, तो उनके पास से कुछ सीखने को मिलते थे।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। यस हाँ। बिल्कुल।
आज की अगर आज के डेट में अगर अपन आमतौर पे देखेंगे तो ये सब कहीं तो पीछे, बहुत पीछे गए,
हम्म। छूट गया यस यस
ना कि बल्कि ये पत्रकारिता छूट गई है। लोग अपने खुद को, जी जो लोग इस पत्रकारिता क्षेत्र में कार्यरत है, वो खुद को फंसा के आगे जा रहे हैं।
हम्म हम्म।
तो इससे सबसे बड़ा नुकसान जो हो रहा है, वो नुकसान लोगों का हो रहा है, सोसाइटी का हो रहा है, समाज का हो रहा है।
यस यस हम्म। हम्म। यस यस यस
तो ये बहुत बड़ी गलती क्या है, आज रिजल्ट नहीं मिलता।
हम्म।
और अब भी देखेंगे, अभी जो अगर आप कोरोना के तौर पर अगर बात करेंगे तो ये जो पूरी पत्रकारिता सृष्टि है, ये इतनी पीछे हट गई है, पीछे पड़ गई है कि अगली 25 साल ये फिर से अपना मौका नहीं बना पाएगी।
हम्म। हम्म। अच्छा।
कई बड़े-बड़े अखबार थे जो राजनीतिक पे चढ़ते थे, जो उनका धंधा बनाया था, बिजनेस बनाया था, लोगों को गुमराह करके लोगों को अलग दिशाओं लेके जाके कर रहे थे, वो सब बंद पड़ने जा रहा था।
हम्म। बिल्कुल। यस यस हम्म हम्म।
अर्थात ये उनके कर्म है।
यस यस
तुम लोगों को फंसा सकते हो, तुम खुद को नहीं फंसा सकते।
यस
इसीलिए जो अच्छा है वो अच्छा सामने आने के लिए टाइम लगता है, लेकिन एक दिन आते हैं।
यस
सूरज उनके नाम से उगल, मतलब आता ही है और उसको न्याय मिलता है, समाज को न्याय मिलते है।
बिल्कुल।
बहुत कम लोग रहते हैं, जैसे कि लोकमान्य तिलक था।
बिल्कुल।
हमारा डीएनए, पत्रकारिता का डीएनए क्या है?
यस
हर पत्रकारिता को, पत्रकार जो है, जो भी मेरे भाई है, इस ये बिजनेस बन गया अभी, लेकिन ये सेवा है, एक्चुअली ये सेवा है, ये सेवा होती है।
हम्म। हम्म। सेवा यस
इस सेवा में जो भी कोई रिपोर्टर आया है, चाहे वो रिपोर्टर रहेंगे या संपादक रहेंगे, शर्मा साहब मैं दावे के साथ कहता हूं कि उसको पहला उसका डीएनए मालूम होना चाहिए कि पत्रकार का डीएनए क्या है।
यस यस हम्म। बिल्कुल।
अगर लोकमान्य तिलक का उनका डीएनए है, अगर बालशास्त्री जांभेकर का उनका डीएनए है, आज तक कि नीलूभाऊ खाडिलकर जो है, थे जो दो साल पहले गुजर गुजर गए, वो डीएनए है।
हम्म। यस बिल्कुल। यस हम्म।
अगर पत्रकार को आपका डीएनए मालूम रहेगा तो वह समाज को एक दिशा में लेके जाएगा, मूठ भर लोगों को साथ लेके वो एक नया क्रांति इस क्षेत्र में भी कर सकते हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल।
क्योंकि जब तक सामाजिक क्रांति नहीं बनती तब तक तुम राजकीय क्रांति नहीं बना सकते, राजनैतिकता नहीं बना सकते।
नहीं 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 सकते।
और इसका जो बेस है ये तुम्हारा जर्नलिज्म है, ये तुम्हारा प्रेस है।
बिल्कुल, आपने बहुत बढ़िया बात एक कही कि एक दौर था जब जर्नलिज्म को एक मिशन के तौर पर देखा जाता था, एक विशुद्ध समाज सेवा अगर कह सकते हैं, और इसीलिए शायद उसको लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा गया कि वो प्रहरी हैं एक तरह के।
जी जी।
लेकिन आज की जो पत्रकारिता है वो पूर्णतः राजनीति से प्रेरित और राजनीति से प्रभावित दिख रही है। आपको रायगढ़ में किस तरह की स्थिति नजर आती है और ये ये पत्रकारों के लिए कितना खतरनाक है?
नहीं, बिल्कुल। ये आपसे मैं पूरे दावे के साथ कहूँगा कि ये ना कि बस पत्रकारितों के लिए खतरनाक है, उनके फैमिली के लिए खतरनाक है, एक समाज के लिए खतरनाक है। राजनीतिक लोग जो है, नेता हुआ है, वो उनका काम कर रहे हैं, आपको उनको उनको पीछे नहीं जाना चाहिए।
यस यस
तो कोई भी राजनीतिक राजकीय नेता रहेगा, कोई भी उनका अच्छा भी रहता है, बुरा भी रहता है, आप उसका बुराई मत करो, बुराई मत दिखाओ, उनका जो पॉजिटिव है उसको भी दे दो, लेकिन उसको जगह पर आने के लिए अगर वो समाज को गुमराह कर रहे हैं तो वो दूसरा बाजू भी उसका सामने लाने की जिम्मेदारी तुम्हारी है।
यस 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 बिल्कुल।
आज रायगढ़ में हो, navimumbai में हो, महाराष्ट्र में हो, 99% पत्रकार गलत काम कर रहे हैं।
हम्म
वो खुद के लिए कर रहे हैं, खुद के लिए पैसा कमा रहे हैं, खुद के लिए प्रॉपर्टी कमा रहे हैं, समाज गया भाड़ में।
यस
तो उससे क्या होता है कि फिर तुमको भुगताना पड़ेगा, पहला तुमको भुगताना पड़ेगा, बाद में समाज को।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
आज क्या है ना, पत्रकार क्या होता है, पत्रकार होता है एक विपक्ष नेता।
हम्म यस
सबसे बड़ा विपक्षी नेता कौन होता है तो पत्रकार होता है।
पत्र पत्रकार होते हैं, यस
ये राजनीतिक तौर पे जाओ, सामाजिक तौर पे जाओ, ये विपक्ष नेता की जिम्मेदारी है, वो किसी की भी सरकार आने दी, और विरोध के लिए विरोध नहीं करना चाहिए।
यस यस बिल्कुल। हम्म
या विरोधी पक्ष का काम जो है, विपक्ष पार्टी का काम है, वो बस उनकी बुराई दिखना दिखाने का नहीं, तो जो सच्चाई है, जो अच्छा है, उसको अच्छे को ऊपर लाने की जिम्मेदारी भी पत्रकार की है।
पत्रकार की, यस
लेकिन आज क्या होता है, मुझे विज्ञापन कितना मिलेगा, जाहिरात कितनी मिलेगी, इसके पीछे मेरा फायदा क्या है, मेरे संपादक का क्या है, मेरे अखबार का क्या है।
यस
फायदे का रास्ता देखने से तुम तुम्हारा खुद का राजमार्ग खो चुके हो।
खो चुके, यस
और ये जो राजनीतिक और ये पत्रकारिता चालू है, मैं मानता हूँ कि ये पत्रकारिता खतरनाक मोड़ पे लाने के लिए जिम्मेदार हम लोग हैं जो इस क्षेत्र में कार्यरत है।
यस कार्यरत हैं, यस
मैं किसी को एक को दोष नहीं दूंगा। क्या होता है, दूसरी बात है कि अखबार वाले जो है सोचते नहीं है, किसी को भी प्रेस कार्ड देते हैं, जिनको लिखना नहीं आता वो भी प्रेस रिपोर्टर बनता है, एडिटर बनता है, तो उससे समाज क्या सीखे।
यस बिल्कुल।
तुम्हारे पास विचारधारा चाहिए, तुम्हारे पास स्टडी करने का दिमाग चाहिए, तुम्हारा आईक्यू बढ़ना चाहिए।
यस बढ़ना चाहिए।
तुम समाज को दिशा देते हुए तुम राजनीतिक लोग रहेंगे, सामाजिक लोग रहेंगे, शैक्षणिक तौर पे रहेंगे, तुमको सब पहली बात यह है कि तुम स्टूडेंट होना चाहिए, सीखना चाहिए।
यस, बिल, बिल्कुल
हर एक आदमी के पास से सीखने की जिद्द तुम्हारे में चाहिए।
होने, होनी चाहिए।
ये समाज के लिए मैं आपको, आपने बहुत बढ़िया सवाल पूछा है मेरे को, ये मेरे भी जिम्मेदारी बनती है। मैं दावे के साथ कहता हूँ कि आज की जो पत्रकारिता है, सब पत्रकार पहले दो तीन दो चार दिन में आते हैं, आगे बढ़ते हैं और उसको फिर क्या होता है कि मैं बहुत बड़ा पत्रकार, फिर वो ब्लैकमेलिंग शुरू करता है।
हम्म। शुरू करते हैं, ये, ये नहीं होना चाहिए।
ये नहीं होना चाहिए। आज तुमने अगर किसी को बुराई देखी तो आपकी कल होनी है।
बिल्कुल
तो आप एक बात करो, जो सच्चाई है वो सामने लाते चलो, आपका रास्ता बन जाएगा।
बन जाएगा। आपने अखबार एक प्रारंभ किया, उसका नाम आपने रखा निर्भीड़ लेख। हिंदी में उसको बोलते हैं कि निर्भयता और निडरता के साथ जो लिखा जाने वाला लेख है या जो खबर है उसको बोलते हैं। ये विचार कैसे आया? क्या ये आपके स्वभाव में, जो आपके मन में कहीं छुपी हुई बात थी कि नहीं, समाज के प्रति पत्रकार की जो भूमिका है वो निर्भयता की होनी चाहिए, क्या इस दृष्टिकोण से आपने ये नाम रखा निर्भीड़ लेख? और आपकी, आपकी जो लेखनी है उसी दिशा में चलती भी है, जो मैंने प्रत्यक्ष भी अनुभव किया। इसके पीछे निर्भीड़ लेख कैसे आया साहब?
मुंबई सकाल में काम कर रहा था, कृषिवल में काम कर रहा था, महानगर में काम किया, तिलक साहब का जो केसरी था उसमें भी मैंने काम किया।
हम्म। हम्म। वाह, क्या बात है, अच्छा।
तो कैसा था कि वहाँ न्याय मिलने की आशा बहुत कम थी, मतलब एक दो न्यूज़ लगते थे, सभी सभी न्यूज़ तो बहुत लोग भेजते, तो फिर उसको मिलता नहीं कि आपने मेरा क्या था कि मैं जहाँ रहता हूँ, मेरी सोसाइटी जो है, मेरा समाज है, मैं समाज को प्रमुख केंद्र में लाते लाते दो के उसको उसके पीछे मैं चलता रहा।
हम्म। हाँ, हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। यस। हम्म, हम्म।
तो मेरे समाज की जो समस्या है उसके लिए अपना खुद का अखबार चाहिए, मैंने सोच लिया।
हम्म। यस, हाँ।
तो फिर नाम निकल दिया। तो मेरे को दो रजिस्ट्रेशन का नाम आया था, एक निर्भीड़ लेख का मेरे को रजिस्ट्रेशन आ गया, बोला निर्भीड़ होना चाहिए, क्योंकि पत्रकारिता का अर्थ जो है, पत्रकारिता मीन्स निर्भीड़ता, जीवन मीन्स निर्भीड़ता, तुम्हारा त्याग, जो पत्रकारिता है ना, पत्रकारिता का दूसरा नाम है त्याग।
हम्म। हम्म। यस। निर्भीड़ता, यस, यस। यस, यस। बिल्कुल। त्याग, यस।
अगर पत्रकारिता में त्याग नहीं है, ये पत्रकार जो है ना, मैं बोलता हूँ कि ये वाघा बॉर्डर पे इंडियन सैनिक जो है, उनकी जो विचारधारा देश के प्रति, राष्ट्र के प्रति, ये मेरा राष्ट्र है। अखबार वाले का, हर एक अखबार वाले का, हर एक रिपोर्टर की ये धारा चाहिए कि मेरा भाई उधर बॉर्डर पे मेरे देश के लिए लड़ रहा हो, मैं मेरे समाज के लिए उनका आशीर्वाद से, उनकी दिशा लेके, उनसे प्रोत्साहन लेके मैं ये काम करना चाहिए।
क्या खूब कहा आपने, बहुत बहुत बढ़िया, आपने बहुत ऊंची बात की।
तो
मुझे लगता है कि बिल्कुल।
नहीं नहीं, ये ये सच है, ये फाउंडेशन है, ये समझ में नहीं आता भाई। मैं आप, आपने मुझे बुलाया, मैंने आपका क्यों स्वागत, ये मेरा सौभाग्य है, टीवी वन ने बुलाया है, ये मैं मेरा सौभाग्य मानता हूँ कि सच बोलने वाले को कोई आगे लाता नहीं।
हाँ। यस। यस, यस।
उसके लिए अगर मेरे पास सौ गुना सच है तो मुझे आगे लाने वाला, मुझे बोलता करने वाला, मुझसे कुछ चाहने वाला दो सौ गुना सच चाहिए, ये टीवी वन के पास है, इसीलिए तो मैं आपके मंच पे आ गया।
Yes yes sir. Sir आपने इतने लंबे समय से रायगढ़ को आप नज़दीक से देख रहे हैं।
जी जी।
एक ऐसा ऐसा रायगढ़ और ख़ासकर मैं पनवेल की अगर बात करूं तो ये एक ऐसा क्षेत्र रहा है जिसको सबसे पुरातन, बहुत उसकी पुराने पुराना इतिहास रहा है। लेकिन अगर विकास की दृष्टि से देखें तो ये जितना इसका इतिहास पुराना है उतना ही विकास में भी ये पिछड़ा और पुराना है।
जी बिल्कुल।
इसके लिए आप किसे जिम्मेदार मानते हैं सर?
सुनिए, ये कैसे है कि इसको जिम्मेदार समाज भी है और समाज का नेतृत्व करने वाले सभी नेता है, ना कि मैं कोई एक पार्टी को दोष दूंगा।
यस यस बिल्कुल। हम्म।
ये कैसे है कि सब पार्टी ने आज तक उसका पनवेल का प्रतिनिधित्व किया है।
किया, यस बिल्कुल।
कांग्रेस का भी एमएलए बन चुके हैं, सेकापा के जो पीडब्ल्यूपी है उनके भी एमएलए बन चुके हैं, बीजेपी के एमएलए बन चुके हैं, शिवसेना उनका तो राज्य में दो बार सरकार आ गया।
बिल्कुल।
ये काम करने के लिए आपके पास कोई अधिकार चाहिए, ये मैं नहीं मानता।
हम्म हम्म।
काम करने की आपके पास जिद रहेगी तो आप आमदार रहे ना रहे, आप खासदार नहीं ना रहे, एक आम आदमी के तौर पर आप इतना कुछ कर सकते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
मैं दावे के साथ कहता हूँ शर्मा साहब कि आज जो पनवेल पिछड़ा हुआ है, आज पनवेल क्या है?
हम्म।
आज पनवेल कदम्ब राजा के जो पदम कदम राजा का राज व्यवहार था उससे पनवेल का राजनीतिक तौर पे चल रहा है।
हम्म।
ये आज का नहीं है, ये तीन सौ पंचा फोर्टी फाइव थ्री फोर्टी फाइव से आज तक जब कदम राजा की यहाँ से आगरा से लेके कोकण तक राज्य था।
हम्म। हम्म। अच्छा।
हाँ, ये उसको हिस्ट्री है, ये राजनीतिक पे चल रहा है, ये आज की राजनीतिक नहीं है।
अच्छा। हम्म हम्म।
तो 50 साल की 60 साल की अपन अगर बात करेंगे तो पनवेल में आज आपको मैं बताता हूँ, अभी पनवेल कारपोरेशन हो गया तो ये कारपोरेशन और रूरल एरिया दो डिवीजन हो गया, लेकिन आदमी वही है।
हाँ, जो आज़ादी की बात है। हम्म। हम्म। यस। लोग वही हैं, यस।
सिटी में रहने वाला लोगों को भी पानी चाहिए, गांव में रहने वाले को भी पानी चाहिए, रास्ता चाहिए।
बिल्कुल।
देखिए, ये लोग ज्यादा कुछ नहीं मांगते, ये लोगों की एक सामान्यता जो अपन मूलभूत समस्याएं बोलते हैं, पानी चाहिए, रास्ता चाहिए, नाला चाहिए।
हम्म हम्म हम्म।
ये लोग तुम्हारे पास से कोई बड़ा समुंदर जैसा कुछ नहीं मांग रहा है कि हमें यहाँ एयरपोर्ट बनाओ।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
अगर आप एयरपोर्ट बना रहे हैं तो ये विरोध नहीं कर रहा है। ये विरोध क्यों कर रहे हैं कि हमारे रोजी रोटी का पहला बताओ, जो उनका हक है।
पहला बताओ, बिल्कुल बिल्कुल, वो हक है उनका। यस।
मैं बात बताता हूँ आपको, लोगों को मालूम नहीं हुआ था, लोगों ने देखा नहीं था।
हम्म हम्म।
अभी क्या हुआ है, सोशल मीडिया के तौर से, सोशल मीडिया का जैसा बोलबाला होता जा रहा है तो लोग सजग हो रही है, लोगों को पता चल रहा है किसी सेक्टर में क्या हो रहा है, कोई वार्ड में क्या हो रहा है, नहीं तो ये लोगों को पता ही नहीं चल रहा था।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। पता ही नहीं चलता था। जी हाँ।
दूसरी बात यह है कि आपने पीछे पूछा तो आम आदमी का प्रतिनिधित्व करने वाले लोक प्रतिनिधि जो है वो रिपोर्टर है, वो अखबार है।
हम्म।
वो अखबार ने क्या हुआ है, अखबार ने गुमराह करते लोगों को रखा है कि कोई भी एक्स वाई जेड रहेगा, ये नेता अच्छा है, वो नेता अच्छा है, ये काम कर रहा है, वो काम कर रहा है, लेकिन जो नहीं होता रहे।
हम्म। हम्म।
फॉर एग्जाम्पल पनवेल का ब्रिज, आज ट्रैफिक का समस्या देखेंगे तो कल आप अभी तक एयरपोर्ट नहीं हुआ, एयरपोर्ट आने के बाद आप घर से बाहर नहीं पड़ सकते, आप ड्यूटी पे नहीं जा सकते।
हम्म। बिल्कुल।
कोरोना का एक तो ट्रायल था ये, ये ट्रायल जो अपन बोलते हैं ना कि ये ट्रायल हो गया कि आपको नौ महीना घर से बाहर नहीं पड़ा तो क्या होगा, आपकी रोजी रोटी चली गई, आप ड्यूटी पे नहीं जाएंगे।
हम्म हम्म। यस। हम्म हम्म। Yes yes.
मैं आपको बताता हूँ कि एयरपोर्ट बनने के बाद आपको ऐसा ही घर में जकड़ता हुआ रहना पड़ेगा, क्योंकि आपकी गाड़ी बाहर नहीं पड़ेगी, आपकी ऑटो एयरपोर्ट रेलवे तक नहीं जाएगी, पूरी जाम बनती रहेंगी और आपका हर बार आप ड्यूटी करने वाले लेट मार्क होता जा रहेगा।
हम्म। हम्म। यस।
तो उसका जो प्लानिंग है वो आज करना चाहिए।
बिल्कुल सही कहा आपने।
पानी का तो है ही नहीं।
हम्म
मैं देखिए सिडको ने बहुत बड़ा किया, अभी 95 रूरल डेवलपमेंट के लिए जो गांव लिए, सिटी लिया पनवेल, अभी औरंग अलीबाग तक जा रहे हैं।
हम्म।
मैं बोलता हूँ पूरा महाराष्ट्र कब्जा करो, लेकिन आप वी मेक द सिटी,
हम्म। आपका जो नारा है।
नारा है सिडको का, we make the city, लेकिन सिटी बनाते जा रहे हैं, उसके लिए पानी कहाँ से ला रहे हो भाई?
yes yes yes. हाँ, कुछ
पानी का, पानी का प्ला-, मैं देखो अभी पनवेल का बात कहता हूँ। पन
सर मैं इस सवाल पर आपके आऊँगा क्योंकि मैं ये मैं थोड़ा डेडिकेटेड आपसे थोड़ा जवाब उसका चाहूँगा क्योंकि बहुत ही ये गंभीर जो ये सवाल है पनवेल से जुड़े हुए, रायगढ़ क्षेत्र से जुड़े हुए। जो मैं ऐतिहासिक पनवेल नगरी की बात कर रहा था, रायगढ़ वो जमीन है, वो जगह है, वो पावन धरती है जहां से छत्रपति शिवाजी महाराज ने पूरी दुनिया को रास्ता दिखाया।
जी जी।
इस पूरे भारत के लिए वो आदरणीय बने। उन्होंने इतने संघर्षों के बाद जो स्वराज्य का जो सपना था, सबसे पहला अगर किसी ने उस दौरान अगर स्वराज का किसी ने अगर कोई मंत्र दिया, किसी ने नारा दिया, तो वो छत्रपति शिवाजी महाराज।
जी जी।
वो धरती पावन जो है वो रायगढ़ में है, वो राजधानी रायगढ़ में उनकी थी। लेकिन रायगढ़ को की ऐतिहासिक विरासत को अगर देखें, उसके सम्मान को देखें और छत्रपति शिवाजी महाराज के सम्मान को अगर देखें, उस तरह की गरिमा जो है रायगढ़ को क्यों नहीं दी जा रही है? मैं ये आपसे बहुत, ये बहुत कड़वा सवाल है इसलिए कि इसमें, इसमें दुख होता है कि एक ऐसा महान व्यक्ति, महापुरुष, जो हमारी नगरी में जिसकी राजधानी थी, जहां से, जहां के लाइट से जो पूरी दुनिया को पता है कि छत्रपति शिवाजी महाराज कौन थे, और जब हम उस नगरी में रहते हैं तो हमें एहसास ही नहीं होता कि हम वहीं रह रहे हैं। इसके जो ऐतिहासिक सम्मान को लेकर जो इस तरह का दुरादर हो रहा है इस क्षेत्र को लेकर, आप खुले तौर पर किसको जिम्मेदार मानते हैं, और अगर ये नहीं हो रहा है तो इसके पीछे क्या करने की जरूरत है?
कैसे कि महाराज तो नाम ही काफ़ी है, वो ब्रांड था, ब्रांड है, ब्रांड रहेगा ना कि ये महाराष्ट्र के लिए है, ना कि ये अपने देश के लिए है, ये मेरे भारत भूमि के लिए नहीं है, मतलब नहीं है सीमित।
हम्म। यस यस। बिल्कुल। हम्म।
मुझे अभिमान है, ये हमारा स्वाभिमान है, हर एक मराठी की नहीं तो सभी महाराज ने कोई जात पात तौर पे भाषा प्रांत के ऊपर राज नहीं किया, ये रैयत का राज्य था।
बिल्कुल। यस। बिल्कुल।
लंदन वाले भी कहते कि महाराज के राजनीति से हम जा रहे हैं, अमेरिका वाले भी कहते कि महाराज की राजनीति ही हमारी दिशा है।
बिल्कुल। यस।
फिर मेरे महाराष्ट्र के लोग सिर्फ उनका राजनीतिक तौर पर नाम लेते हैं।
हम्म।
रायगढ़ की पावन भूमि जो बोलते हैं, रायगढ़ इतनी पावन भूमि है कि रायगढ़ के लिए छत्रपति शिवाजी महाराज जी आए, बाबा साहब आम्बेडकर रायगढ़ में ही आए, महात्मा गांधी ने भी जो चिरनेर सत्याग्रह किया वो भी रायगढ़ में ही आते हैं।
हम्म। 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 रायगढ़ में, यस।
आद्य क्रांतिकारक जो है स्वतः जो क्रांतिकारी जो है मेरे शिरडोन वा, वासुदेव बलवंत फड़के जी, वो भी मेरे पनवेल के ही हैं।
वासुदेव बलवंत फड़के। हम्म। बिल्कुल।
भले वो कल्याण में जन्म लिए, वो शिरडोन में जन्म लिए, कल्याण में उनका माँ का जन्मभूमि है, रायगढ़ के लिए किया।
यस।
दूसरी बात, शाहू महाराज रहेंगे, फुले महाराज रहेंगे, तुकाराम महाराज
हम्म।
जो महाराष्ट्र की आध्यात्मिक भूमि है, जिनके नाम से शुरू होती है, वो तुकाराम महाराज भी पनवेल में आए थे।
बिल्कुल। हम्म।
मैं ये बात बताना चाहता हूँ कि महाराज लोगों ने मतलब माथे पे लिया, जो दिमाग में लेने चाहिए कि महाराज से क्या सीखना चाहिए।
हम्म हम्म बिल्कुल।
अभी आपने बात बताया, फडणवीस सरकार थे, 600 करोड़ रुपया रायगढ़ के लिए डेवलपमेंट के दिया, क्या हुआ?
हम्म।
कोई भी पूछता नहीं। मेरे रायगढ़ के सात एम एल ए है, दो एम पी हिसाब है, तो उन्होंने पूछना चाहिए।
हम्म।
देखो ये तुम्हारा जो राजनीतिक जो व्यवहार है ये बाजू में रख के रायगढ़ के लिए करना है, मैं कि ओनली रायगढ़ के लिए नहीं मैं बता रहा हूँ।
हम्म। यस यस। हम्म हम्म।
छत्रपति शिवाजी महाराज जी ने जो भी कुछ गढ़ किले जो दिए हैं, ये अमानत है हमारी, या ये विरासत पूरे भारत की है, तो इसको संभाल करना वो समर्पित वृत्ति से, समर्पक वृत्ति हमारे पास नहीं है।
हम्म। हाँ, यस यस। अमानत है, ये पूरे भारत की विरासत है। बिल्कुल। हम्म।
सिर्फ महाराज का नाम लेके ये राजनीति, तुम्हारा राजनीतिक व्यवहार चलेगा, तुम्हारी आध्यात्मिक या तुम्हारा जो हौसला है वो तुम नहीं बढ़ा रहे।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
अगर महाराज का नाम लेते हैं ना, आप टीवी पे देखते हैं, छोटे छोटे बच्चे व्यासपीठ पे आते हैं, मंच पे आके अगर महाराज की जय, छत्रपति शिवाजी महाराज की जय, तो उनका जोश देखो।
हाँ। बिल्कुल।
तो ये जो है ना, ये सब जो है ये उसका गलत इस्तेमाल नाम का किया, और सभी पार्टी ने, सभी राजनीति पार्टी ने, देखो सब आ गए, अब महाराष्ट्र की सत्ता सबके पास मिली, लेकिन रायगढ़ का विकास नहीं हुआ।
यस यस। सबके पास मिली है। बिल्कुल।
जब तक तुम्हारा महामानव का विकास, कैसे उनके विचार ले लो, ना कि उनके स्टैचू बना के सब आप समाज आगे जाने वाला है।
हम्म। हम्म हम्म।
उनके स्टैचू तो दिल में होना चाहिए, उनका स्टडी होना चाहिए।
बिल्कुल।
मैं और एक बात बताना चाहता हूँ जो मेरी खुद की राय है।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म। हम्म।
कि जैसे कि अपनी पीढ़ी आती है, अभी मैं हूँ, आप है, तो आपके तौर पर आपके हिसाब से आपके दृष्टि से महाराज क्या थे, आपके दृष्टि से महात्मा फुले जी क्या थे, आपके दृष्टि से शाहू क्या थे, महामानव अंबेडकर जी क्या थे, ये अपनी किताब निकालनी चाहिए।
हम्म। यस।
तो क्या होते हैं, आप ये नई पीढ़ी के प्रतिनिधित्व करते हैं।
यस।
अभी हम सौ साल पहले अगर बखर पढ़ेंगे तो बखर में क्या मालूम पड़ेगा कि महाराज कौन थे, कैसे थे, तो उनकी दृष्टि से उन्होंने उन्होंने एक, एक कल्पकता बोलो या सच्चाई लिखी है।
हम्म, हम्म। उनकी दृष्टि थी। हाँ, हाँ, हाँ।
आज महाराज कहाँ है, मैं कहाँ हूँ, मेरा समाज कहाँ है, ये अगर हर तौर पे अगर समाज को दिखाना है तो जो पीढ़ी नहीं आती है वो पीढ़ी ने अपने जो महामानव युग पुरुष है, जो संतवाणी संत है, उनके ऊपर उनके विचारधारा अपनी तौर पर अपनी दृष्टि से आगे लानी है, उनकी किताब बनाने, ग्रंथ बनाना है, तो समाज को एक दिशा मिलेगी।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, बिल्कुल दिशा मिलेगी। निर्भीड़ लेख के जरिए आप लगातार जो पनवेल की नागरिक समस्याएं हैं उसे लेकर आपने आवाज़ जनता की बुलंद की है, लगातार आपकी वो जो, जो आपका प्रयास है वो जारी है। अगर मैं आपको संक्षेप में पूछूं कि पनवेल की जो नागरिक समस्याएं हैं इस वक्त सबसे गंभीर समस्या कौन-कौन सी है और उसके लिए जो प्रयास चल रहे हैं, चाहे वो सिडको हो या पनवेल महानगर पालिका हो, ये प्रयास उनके कितने सार्थक और सकारात्मक आपको लग रहे हैं?
ये जो कारपोरेशन है चार साल हो गए, तो ना कि हमारे लोक प्रतिनिधि है उनको अभी तक महापालिका समझ में आई, ना प्रशासन को समझ में आई।
हम्म। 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 हम्म।
प्रशासन के जो ऑफिसर है वो आते हैं, उनका एक टाइम पीरियड रहता है और टाइम पीरियड में उनका खुद का एक टारगेट रहता है, क्या काम करना है, उनको कहाँ जाना है, खुद को कहाँ जाना है, आगे की पोस्टिंग क्या करना है, ये त्रिसूत्री के अनुसार वो काम करते हैं।
हम्म। हम्म। यस। हम्म, हम्म।
उसमें सबसे बड़ा नुकसान हो रहा है समाज का, अभी बात बताता हूं मैं कि देहरंग धोरण जो है महापालिका, नगर पालिका था, महापालिका का, आज वहां से पानी कितना आता है, आपको पानी कितना मिलता है, आपके शहर इतने बड़े, लोग बढ़ते जा रहे हैं।
समाज की जनता का। हम्म। हम्म। हम्म।
आज महाराष्ट्र से मुंबई जो नज़दीक है, नज़दीक के मुंबई में किसी को घर परवड़ता नहीं तो वो लोग न्यू बॉम्बे में लेते हैं, खारघर में लेते हैं, कामोठा में लेते हैं।
यस, यस। हम्म।
सतारा सांगली से मेरे सब भाई आए, वो महाराष्ट्र के पुत्र है, यूपी से लोग आए, जो भी कुछ यहाँ रहता है उनको अपन सहारा देना चाहिए, पानी देना चाहिए।
हम्म। बिल्कुल। हम्म।
आज पानी के लिए नियोजन कुछ नहीं है।
हम्म।
पिछले गवर्नमेंट ने 408 करोड़ का जो योजना दिया वो 408 करोड़ का पूरा टोटली फेल था। मैं अभी भी दावे के साथ कहता हूँ वो योजना ये फेल है।
अच्छा। हम्म। हम्म, हम्म।
अभी 408 करोड़ का एक साल चला गया, अभी दो साल में वो हो जाएगी।
हम्म। हम्म।
वो जरूरी है कि उनका पाइपलाइन चेंज करना है, तब तक पानी का प्रेशर नहीं बढ़ेगा।
यस यस। नहीं बढ़ेगा यस।
लेकिन दो साल में आपकी आज़ादी कितनी बढ़ेगी इसका कोई दिमाग में नहीं लेते।
हम्म हम्म।
ये तो क्या जनगणना के अनुसार पे काम करते। देखो, समाज को आगे लेना है, अगर आपके शहर को, आपके गांव को आगे लेना है, तो ये किताबी ज्ञान है ना, ये किताबी ज्ञान को आप अपना आत्मिक ज्ञान जो है, अंदर का अपना आवाज है, उसको मिलवा के आगे चलो।
यस हाँ।
आपके पास विचारधारा ही नहीं है तो आप पानी का प्रॉब्लम कैसे सॉल्व कर सकते हैं?
हम्म। हम्म।
टैंकर ये उसके ऊपर का एक अपन मलम पट्टी कहते हैं, वो नहीं है।
हाँ हाँ हाँ। हम्म।
आपको पूरा जैसे अपन शेल बिठाते हैं तो पानी का उत्पन्न स्रोत क्या है, समाज को ये मालूम नहीं है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म।
मैं तो समाज को बाद में बता दूंगा। लोक नेता जो है, लोक प्रतिनिधि जो है, कारपोरेटर है, उनको मालूम नहीं कि भाई पानी कहाँ से आता है।
<laughs>
लोग क्या बोलते हैं, वो एमजेपी से पानी आता है, एमजेपी सिडको को देती है, सिडको हमको।
अच्छा। हाँ।
अरे भाई, ये जल संपदा विभाग है महाराष्ट्र में, ये जल संपदा विभाग एमजे पानी पुरवठा को देती है, पानी पुरवठा डिपार्टमेंट एमजीपी को देती है, एमआईडीसी को देती है, वहां से पानी आपको सप्लाई करते हैं।
बिल्कुल यस यस। हम्म। यस। बिल्कुल। हम्म।
लोगों को ये मालूम नहीं कि अपन को जल संपदा में करते हैं।
हम्म।
एक, एक आपको मैं बात बताता हूँ, दो साल पहले भाजपा ने मोर्चा निकाला था, मोर्चा पानी के लिए।
हम्म। पा, पानी के लिए पानी के लिए।
वो मोर्चा किसके ऊपर निकाला?
हम्म।
एमजेपी के ऑफिस में लेके गए।
अच्छा।
मेरे को एक समझ में नहीं आता, महापालिका की सत्ता बीजेपी की है, बराबर है, सिडको के चेयरमैन बीजेपी के थे।
हाँ। बराबर। बीजेपी के हम्म।
लोग पानी का जो कर है, महसूल है, वो सिडको को अदा करते हैं, तो किसके ऊपर मोर्चा लेके जाना चाहिए?
हम्म। सिडको को आ रहा है यस।
बीजेपी के कारपोरेटर न्यू पनवेल के एमजेपी के पास जाके बैठी।
हम्म। हम्म।
मेरे को ये पता नहीं चला कि यार तुम्हारी कॉर्पोरेशन तुम्हारी है, सिडको के चेयरमैन तुम्हारी है, तुमको सिडको पानी देते हैं, आप कर उसका पानी पट्टी जो है वो सिडको के देते हैं, आप एमजेपी के जाके दौर पे क्यों दरवाजा खटखटाते हैं?
हम्म। यस। सिडको
इसका मतलब है तुम्हारा अज्ञान।
हम्म।
तुम पानी किससे लेते हो? सिडको से।
यस।
तो तुम भाई उसके पास जाओ ना।
हम्म।
वो एमजेपी को बोले कि भाई ठीक है जो भी कुछ है, लेकिन तुम्हारा दावा किसके पास होना चाहिए?
सिडको के पास यस यस।
सिडको के पास होना चाहिए। तो लोगों के ये गुमराह करने वाले जो लोग हैं, जब तक ये राजनीतिक लोग में जो जिसको कुछ दिशा ही नहीं है, जो बस सुनते हैं, जो जो चाबी के ऊपर चलते हैं, चाबी के ऊपर चलने वाले जितने लोग हैं वो समाज को आगे नहीं ले जा सकते।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो भाई पानी का समस्या है, पानी के बाद अगर दूसरा समस्या है तो मैं आपको बताता हूँ कि रास्ते, सड़क, सड़क योजना में बहुत बड़ा भ्रष्टाचार हो रहा है, उसमें कुछ क्वालिटी नहीं है।
सड़क हम्म। हम्म।
गुणवत्ता को लेकर शिकायत चल रही है।
गुणवत्ता नहीं है।
हम्म।
और दूसरी बात क्या है कि ये जो कॉन्ट्रैक्टर है, ये सत्ताधारी लोग हैं, उनसे मिले जुले हुए है।
हम्म। अच्छा।
परसेंटेज चल रहा है टेन परसेंटेज ट्वेल्व परसेंटेज, उसमें तुमको क्वालिटी नहीं मिलेगी। अगर आप गुणवत्ता मेंटेन नहीं करेंगे तो आपको समाज को मुख्य प्रवाह में लाने की आपको दिलचस्पी नहीं है, ये मेरा कहना है।
यस। Kantilal Kadu जी से आगे भी हमारी बातचीत जारी रहेगी। जैसा आप खुद सुन रहे हैं कि तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिस पर इनकी प्रखर राय आपके काम आने वाली है और पनवेल को, पनवेलकरों के लिए एक नया रास्ता दिखाने वाली है। तो इनसे हमारी बातचीत का ये दौर जो चालू रहेगा, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद। आप बने रहिए tv1india के साथ। दोस्तों, ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है। इस वक्त हमारे साथ रूबरू हैं रायगढ़ क्षेत्र, क्षेत्र के वरिष्ठ पत्रकार और निर्भीड़ लेख के संपादक Kantilal Kadu जी। सवालों का सिलसिला हम फिर दोबारा इनसे शुरू करते हैं। इस बार सर हम जानने की आपसे कोशिश कर रहे हैं। हमारा, मेरा ये अगला सवाल जो आपसे यही है कि जिस तरह से आपने कहा कि पनवेल महानगर पालिका क्षेत्र की जो नागरिक समस्याएं हैं उसके लिए कहीं ना कहीं सभी पार्टियां जिम्मेदार हैं। आप पत्रकार होकर भी निर्भीड़ लेख के जरिए एक मजबूत विपक्ष की भूमिका में मैं मुझे नजर आते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि नहीं आप राजनीति कर रहे हैं, कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि विपक्ष इतना कमजोर हो गया है, उस कमजोरी के दौर में आप एक बेहतर विपक्ष की भूमिका निभा रहे हैं। आपको क्या लगता है जब लोग कहते हैं इस तरह से? तो
नहीं देखिए, आप कोई भी मुद्दा उठाइए या आप सही रास्ते पे चलो, मतभिन्नता तो होती है और वो होनी भी चाहिए।
हम्म यस यस यस
कई लोग मुझे अच्छे कहेंगे, कई लोग बुराई कहेंगे, मुझे क्या लेना है, मैं दोनों की सकारात्मकता जो है उसे चूच चूच के मैं ले लूंगा।
हम्म हम्म हम्म
आपकी एक बात सही है सर जी कि पनवेल में विपक्ष कमजोर नहीं बल्कि है ही नहीं, अस्तित्व में ही विपक्ष नहीं है।
हम्म हम्म हम्म
अगर विपक्ष अस्तित्व में रहते तो इतना बड़ा राड़ा आज नहीं चलता था।
बिल्कुल बिल्कुल।
आज महापालिका कोविड में देखो, कोविड में तो कुछ भी नहीं किया, सब लोग, सब जो कारपोरेटर थे घर में रह चुके थे, ऑफिसर क्या कर रहे थे उनको पता नहीं था।
हम्म हम्म बिल्कुल।
पनवेल में विपक्ष का बहुत बड़ा काम है, क्योंकि क्या है, पनवेल में आज के डेट पे महापालिका बीजेपी के हाथ में है, पनवेल के एमएल एमएलए जो है बीजेपी के है, तो उनको कोई ना कोई तो उनका रास्ता दिखाने के लिए उनकी जो गलती है उनके सामने लाने वाला चाहिए, वो कोई नहीं लाते।
हम्म हम्म बिल्कुल। बिल्कुल।
तो अभी देखो जो उनके समर्थक जो है वो मुझे तो बुरा कहेंगे, और जो समाज है जो ना कि इधर आधे इधर आधे उधर नहीं, जो बीच में जो सम, लोग हैं वो बोलते कि नहीं बाबा ये होना चाहिए।
बिल्कुल।
और विपक्ष का काम कांति कडू कर रहा है, अपने अखबार से कर रहा हूँ, अपने संगठन से कर रहा हूँ, सामाजिक तौर पे कर रहा हूँ। अगर लोगों को चाहता है कि राजनीति कर रहा है तो राजनीति भी चाहिए, क्योंकि राजनीति कोई भी नीति तो है, फिर वो राजनीति रहेंगे या समाज नीति रहेंगी, लेकिन मेरी नीति, मेरी नीयत साफ है, तो अपने नीयत साफ नीयत जो है उसका फायदा लोगों को हो रहा है।
यस, ये या समाज नीति है। हम्म,
ये तो बड़ा खुशी का मामला है भाई।
बिल्कुल। आपने पनवेल संघर्ष समिति की स्थापना की।
समिति
निर्भीड़ लेख के बाद दूसरा एक अगर साहसिक कदम कहें तो पनवेल संघर्ष समिति। बीते जो कोविड का जो दौर गया है, तमाम हॉस्पिटलों ने मरीजों के साथ बड़ी बड़ी लूट की है। ये navimumbai में भी हुआ, पनवेल में भी हुआ है। मैंने जो देखा है कि पनवेल संघर्ष समिति ने navimumbai से लेकर पनवेल तक के पीड़ित मरीजों को न्याय दिलाने की कोशिश की है। मैं तारीफ नहीं कर रहा हूं, ये ये जो जो मैं जो जो मैं जो मैंने देखा है, ये कैसे हुआ कि एमएलए हैं, एमपीज हैं, दूसरे लीडर्स हैं, उनकी बजाय पनवेल संघर्ष समिति कैसे इसका समाधान कर रही है?
जी, ये सच्चाई है, सच्चाई है।
किसी का पांच लाख का बिल आया तो वो दो लाख हो जा रहा है, किसी का दो लाख बिल आया तो वो फ्री में हो जा रहा है। ये कैसे, आखिर क्या वजह है कि जो हॉस्पिटल था या प्रशासन है वो लोक प्रतिनिधियों की बजाय Kantilal Kadu और पनवेल संघर्ष समिति का सुन रहा है? इसके पीछे क्या क्या रहस्य है?
ये बताया मैंने कि ये नीयत साफ होनी चाहिए।
हम्म।
जिनकी नीयत साफ होता है उनको रास्ता अपने आप से मिलता है।
हम्म हम्म हम्म।
गवर्नमेंट ने अगर रूल बनाया, गवर्नमेंट ने अगर जीआर निकाला कि भाई इतना ही पैसा लेना है, चार हज़ार रुपया नॉर्मल बेड पे लेना है, सेवन थाउजेंड फाइव हंड्रेड जो आपका आईसीयू आईसीयू में लेना है, और नौ नाइन थाउजेंड आप वेंटिलेटर बेड पे ले रहे हैं, और all including to all services.
ये हम्म। आईसीयू, हाँ हाँ। यस यस हाँ। Yes हम्म।
तो आप ये कैसे कर रहे हैं कि आप दो लाख, चार लाख, पाँच लाख कैसे बना रहे हैं? तो मैं, मुझमें लोगों के आशीष थी, लोगों के आशीष मेरे साथ थे, मुझमें हिम्मत थी। मैंने उस डॉक्टर को नॉकआउट किया, डॉक्टर को पूछा ये कैसा बिल बनते जा रहा है, ये मेरी हिम्मत थी।
हम्म। हम्म।
आपको मैं बताता हूँ, भारतीय जनता पार्टी ने खांदा कॉलोनी में लेटर दिया कि डॉक्टर के खिलाफ वो संविधान मार्ग से आंदोलन करने वाले थे।
हम्म। अच्छा।
दो तीन दिन पहले डॉक्टर जाके किसी को मिले, लोक प्रतिनिधि को, आंदोलन बंद हो गया।
हाँ।
ये मेरा काम नहीं है। जो सामने है, मेरे को कोई बोलेंगे आप आके मिलो या मैं आपके मिलता हूँ, तो मैं बोलता हूँ मुझे मिलना ही नहीं है, आप रास्ते पे आ जाओ, डंके के चोट के साथ मैं कहता हूँ कि मैं ये काम करने वाला है।
बिल्कुल।
उसमें देखो कैसे है कि डॉक्टर को कोई नहीं डांट रहा था, कोई पूछ नहीं रहा था, डांटने की बात भी अलग है।
हम्म। कुछ नहीं रहा सही। हाँ बिल्कुल।
डॉक्टर को ये मैं तो बोलता हूँ कि इसमें म्युनिसिपैलिटी महापालिका भी इन्वॉल्व है। अगर न्यू बॉम्बे में उसके ऊपर एक्शन हो रहा है तो पनवेल में क्यों नहीं हो रहे?
क्यों नहीं हो रहा यस।
वो गया कोर्ट में, कोर्ट ने उसको बोला, कोर्ट ने किसको बोला? कोर्ट ने वो गलत कार्रवाई को बोला है, कोर्ट ने ये ये नहीं किया है तो उसके ऊपर एक्शन नहीं हुआ।
हम्म।
लेकिन कलेक्टर साहब जो है, कलेक्टर मैडम है, उनसे लेटर दिया, सीएम साहब को लेटर दिया, म्युनिसिपैलिटी को लिया, इनको सबको मैंने इतना तमाचा मचा के रखा था कि ये अकॉर्डिंग टू लॉ ये जीआर के साथ ही होएगा।
यस यस। हम्म, हम्म।
तो डॉक्टरों को मालूम पड़ा कि बाबा नहीं, कोई तो पूछने वाला है, और ये पूछने वाला ही नहीं है, ये अपना बाप है।
बिल्कुल।
हर एक आम आदमी ने ऑफिसर का या समाज के खिलाफ जो जो है उसका बाप बनने की कोशिश करो, आपको सलाम मारते जाएंगे लोग।
हम्म।
ये नजाकत है और इसकी मजा कुछ और है।
ब बिल्कुल।
ये देखो ये कैसा है, मेरे कई डॉक्टर से रिलेशन नहीं है, ना मेरी संघर्ष समिति ने किसी के पास से पैसा उठाया है, ना मेरा पार्टी बोलो, ये पार्टी ही बोलो, ये पार्टी वाले का क्या है, ये करना है वो करना है, ये देखो तुम्हारा रिलेशन क्या है, तुम्हारी इमेज क्या है, तुमने समाज में इमेज क्या बिल्ड की है, उसके आधार पर तुमको लोग नमाज समाज पे जो आगे नमन करते हैं।
हम्म। यस। हम्म, हम्म। यस। बिल्कुल। सब नमन करती है, यस।
भगवान की कृपा से, आप सभी लोगों की कृपा से हर एक डॉक्टर को मैं 18 ने 20 घंटे काम कर रहा था कोविड में, 58, मोर देन 58 लैक्स उनका बिल कम के।
हम्म। हम्म, हम्म। हम्म।
लोगों ने ये भी बताया अरे यार पहला बढ़ाता है, फिर मेरा किसी भी डॉक्टर के कोई भी इंक्वायरी करो, जांच करो, मेरा, मेरे पास, मैं, मेरा काम क्या था, मेरे पास किसी डॉक्टर का नंबर नहीं था और न मैं लेना चाहता हूँ।
हम्म। हम्म।
अगर एक मरीज आया, मरीज का कोई रिलेटिव आया, मैं उसको बोलता था आप जाके आपके फोन से डॉक्टर को फोन लगा के दो, मैं क्या बोलता हूँ आप सुन लो,
यस। हम्म, हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल।
मैं पीछे से बोलता हूँ, मैं करता हूँ, मैं ये, ये राजनीतिक ये, ये अपने पास नहीं है, ये चक्के पंजे नहीं है, अपना जो है ओपन किताब है, एवरीवन उसको पढ़ना चाहिए, रीड करना चाहिए कि ये कांति कडू क्या है।
यस।
और मेरे को इतना सीखने को मिला कि गवर्नमेंट के जीआर के अनुसार मैंने सबको सच्चाई के राह पे चलने के लिए, और डॉक्टर साहब जो थे पहले मना ही किए थे, नहीं हमारा हॉस्पिटल नहीं चलेगा, ये इतना ही जिम्मेदारी है वो, मैं बोला देखो ये सेवा है और सेवा में कोई कंडीशन नहीं होती, सेवा में प्रेम होता है।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म। बिल्कुल। नहीं होती, प्रेम होता है। तो पनवेल की एक समस्या सामने दिखती है, 2016 में अक्टूबर में महानगर पालिका अस्तित्व में आई पनवेल की, बड़ी उम्मीद थी, बड़ी उम्मीद थी क्योंकि navimumbai से सटा हुआ बिल्कुल पनवेल है, यहाँ पर ऐसी महानगर पालिका है जिसको राष्ट्रीय स्तर पर तमाम तरह के पुरस्कार मिले हैं।
जी।
लेकिन अगर पनवेल महानगर पालिका पे गौर करें तो पिछले 3 सालों में ना तो वो घनकचरा व्यवस्थापन ठीक कर पाई है, ना तो जलापूर्ति की समस्या ठीक हो पाई है, और सबसे बड़ी उसकी समस्या स्टाफ की, स्टाफ की है। तो अभी भी वो पुराने ढर्रे पर लगभग काम कर रहा है। लगातार यहाँ पर कमिश्नर बदले जा रहे हैं, सत्ता पक्ष तो बरकरार है, प्रशासनिक अधिकारी बदल रहे हैं। आपको नहीं लगता कि ये जो, ये जो खामियां हैं पनवेल महानगर पालिका को, वो एक बहुत बड़ी बाधा है पनवेल क्षेत्र के विकास के लिए?
कोई भी बाधा है, ये तो बाधा है ही, लेकिन ये बाधा का सकारात्मक रूप से क्या करना है ये सोचने की जिम्मेदारी अपनी है।
हम्म। यस, यस, हाँ।
2016 में म्युनिसिपैलिटी का म-, मतलब कॉर्पोरेशन हो गई, उसकी एक्चुअली गवर्नमेंट का 91 में, 1991 में जो navimumbai हो गई, जब भी उसका एक सर्कुलेशन निकला था, लेकिन यहाँ के जो लोकल पार्टी है उन्होंने विरोध किया, चलो वो टाइम नहीं था समझो, सही वक्त पे काम होना चाहिए, लेकिन आज भी कोई प्लानिंग नहीं है।
हम्म। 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 यस। हम्म।
तो कोई प्लानिंग नहीं है करके ये हो गया कि आज लोग समाधान नहीं है। जो टैक्स होल्डर है वो टैक्स होल्डर को कोई सुविधा कॉरपोरेशन नहीं दे रही है।
नहीं दे रही है।
और दूसरी बात है कि उसके एक्ट है, मुंबई महापालिका महापालिका एक्ट और नागपुर का एक्ट जो है, ये दो एक्ट के ऊपर महापालिका जो कामकाज चल रहा है, तो पहला ये स्टडी करना चाहिए था सब लोगों ने कि अपन को क्या करना है।
काम का चल
अभी क्या हुआ, ये कारपो जो ऑफिसर है, कमिश्नर है, कमिश्नर एक साल डेढ़ साल से ज़्यादा नहीं रहते। अभी ये मेरे ख्याल से पांचवा छठवां कमिश्नर साहब है।
हाँ, हाँ, यस।
और दूसरी बात है कि यहाँ कोई भी अगर नवनिर्माण करना है, नया शहर है, नया सिटी है, नवनिर्माण करना चाहिए, तो मेरी विचारधारा ये है और पहला लेटर मेरा है 2016 में, ये कारपोरेशन करने से पहले मैंने नगर विकास के जो यूडी टू के जो प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे मनीषा म्हैसकर, कि अगर आप न्यू पनवेल कारपोरेशन करने जा रहे हैं तो आप हमें डायरेक्ट आईएएस ऑफिसर दो, ना कि प्रमोटेड।
हम्म, बिल्कुल। हम्म। अच्छा। हम्म। हम्म। यस, हाँ।
कि आईएएस ऑफिसर की एक धारा रहती है, एक विचार करने का एक स्टडी रहता है, एक कानून की चौखट रहती है, काम की एक शैली रहती है।
प्रमोटेड, बिल्कुल। काम करने का तरीका है, यस, बिल्कुल।
प्रमोटेड ऑफिसर उतने देखते नहीं।
हम्म।
और दूसरी जो बात है कि सीओ केडर के जो ऑफिसर है, जैसे कि अभी के म्युनिसिपल सीओ है, बुजुर्ग है, मैं ये नहीं, लेकिन सीओ केडर की एक तमन्ना अलग रहती है, आईएएस की तमन्ना अलग रहती है, एक राय रहती है।
हम्म। यस, हाँ, अलग है, बिल्कुल।
तो ये जो है ये फंसा हुआ प्रयोग है, ये म्युनिसिपैलिटी का जो कॉर्पोरेशन का जो है महापालिका, ये फंसा हुआ, उनको ये खुद मालूम नहीं है।
हम्म, हम्म। हम्म।
उनका लोगो देखो, लोगो में एयरपोर्ट दिखा है, ये तुम्हारे बाप की प्रॉपर्टी है, तुम्हारा एयरपोर्ट से क्या ताल्लुक है?
सही कहा आपने।
तुम लो, लोगों का मतलब क्या होता है, अपना आत्मा।
हम्म, यस, यस।
तो महापालिका का आत्मा क्या है?
हम्म।
तुम जो सुविधा दे रहे हो वो तुम्हारी है, तुम उसमें लोगों में तुम एयरपोर्ट दिखा के तुम तुम्हारी प्रॉपर्टी नहीं है ना कि तुम एयरपोर्ट को सुविधा दे रहे हो, तुम लोगों को पानी दे रहे हो, तुम लोगों को और कुछ सुविधा दे रहे हो, तो वो उसमें आना चाहिए।
नहीं है, बिल्कुल।
लोगों देखते ही करना चाहिए कि ये म्युनिसिपैलिटी, ये जो महापालिका ये कुछ कर रहे हैं।
कुछ कर रही है।
अभी क्या है कि लोग इतने नाराज है, इतने नाराज है कि पूछो मत। अगर गवर्नमेंट ने ये माफ कर दिया कि बाबा हमने कानून हटाया है, अभी तुमको अगर मांग के न्याय नहीं मिलता तो तुम ये शिवसेना स्टाइल, मनसे स्टाइल राडाबाजी करो, उसके खिलाफ कोई पुलिस केस नहीं बनेगी, तो लोग घर से मार निकल के इन लोगों को मारेंगे, चौक में मारेंगे, इतनी नाराजी है। क्या होते हैं सर, देखिए हर एक की एक लिमिट रहती है और लिमिट की सहनशीलता रहती है, सीमा रहती है।
यस, एक सहन करने की एक, एक सीमा है। यस, यस। हम्म, हम्म।
अभी इसके खिलाफ आज तक यहाँ के पॉलिटिक्स लीडर बड़े हैं, वो इकोनॉमिक दृष्टिया बड़े हैं, वो संगठन दृष्टिया बड़े हैं, तो आम आदमी उनके खिलाफ नहीं बोलते।
हम्म।
लेकिन निर्भीक लेख मेरी संघर्ष समिति लोगों को सच दिखाने का मेरा दर्पण का काम है।
काम है, यस।
मैं तुम्हारे को दर्पण दिखा रहा हूँ, आप देखिए आपका शहर कैसा है, आपके राजनीति अगर अच्छे तो अच्छे, बुरे तो बुरे।
बुरे,
दर्पण दिखाने का काम मेरा है और दर्पण दिखाने के समय ये मेरा दर्पण है तो वो सच रहना चाहिए, साफ रहना चाहिए, उनकी नीति साफ रहनी चाहिए। ये मैं काम करता हूँ।
यस, बहुत बड़ी बात।
आपको मैं बताता हूँ, ये महापालिका आया, अभी का जो मुद्दा है उन्होंने उठाया है कि कर जो कर ले रहे हो टैक्स, कितना लोगों को वो बना रहे हैं लोग।
हाँ,
सत्रह जनवरी में ये सभी कारपोरेटर ने, सभी पार्टी ने तय किया कि ये इतना इतना टैक्स लेना है, और आज बोल रहे हैं नहीं ये गलत है। अरे ये तुम सभागृह, सभागृह नहीं, यानी कि तुम्हारी माँ है, ये संविधान है।
बिल्कुल सर्वसम्मति से पास हुआ है।
प्रधानमंत्री जी जब पहले बार लोकसभा में गए तो उन्होंने पहले चरण, जो चरण ही रहते पाए, वो चरण को नमन किया कि ये मेरी माँ है, ये मेरी राष्ट्र है। तुम सभागृह में झूठे धंधे करते हो, सभागृह में एक बार बोलते हो हम टैक्स नहीं लेंगे, पाँच साल टैक्स नहीं लेंगे, और बाद में तुम टैक्स लेने का भी ठहराव पारित करते हो, और जब समाज को रोष दिखाई दिया तो बोलते हैं ये नहीं लेना चाहिए। अरे तुम ना कि समाज से झूठ बोलते हो, तुम अपने आत्मा से, अपनी माँ से झूठ, और ये झूठ बर्ताव तुम्हारा सहन नहीं करेंगे समाज।
आ, कमिश्नर जो पनवेल के हैं सुधाकर देशमुख, पिछले जो कमिश्नर गए गणेश देशमुख, आपने आपने उनके भी कार्यकाल को देखा। आपने सुधाकर शिंदे को रोकने की कोशिश की क्योंकि वो आईएएस ऑफिसर थे, लेकिन उनको उनके खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव हो गया और आपको पता है कि अविश्वास प्रस्ताव होने के बाद तो कमिश्नर को नियम के हिसाब से नहीं रोका जा सकता।
जी। जी।
फिर भी आपने उनके लिए प्रयास किया कि इस तरह का कमिश्नर, जिस, जिस तरह की आपकी डिमांड थी कि आईएएस ऑफिसर यहाँ पे रहना चाहिए।
जी जी।
उसके बाद अगर देखें तो वही सीईओ कैटेगरी के जो लोग हैं, दोनों लोग आए, गणेश देशमुख और इस वक्त सुधाकर देशमुख हैं। इनके कामकाज को आप किस नजरिए से देखते हैं? अगर मैं कहूं कि इसमें अगर 10 में से इनको नंबर देना हो तो इनके प्रशासनिक कामकाज को आप कितना नंबर देंगे?
नहीं, नंबर देंगे ही नहीं, माइनस में जाओ।
अच्छा। हम्म, हम्म,
सुधाकर देशमुख साहब मेरे दोस्त है व्यक्तिगत रूप में, मैं किसी, सब मेरे दोस्त है, सुधाकर देशमुख साहब जी भी है, लेकिन सुधाकर देशमुख साहब को अगर बताना पड़ेगा इनको कहाँ बैठाना है, तो ये सबसे बड़ी शुगर फैक्ट्री है।
हम्म, हम्म, यस,
ये बोलते बहुत है, काम नहीं करते, उनके पास अनुभव बहुत है, लेकिन वो उनको क्या करना है, अभी उनके साढ़े तीन साल बचे।
हम्म, हम्म, हम्म,
देखो काम कभी बनता है, एक तो नए ऑफिसर रहते हैं जोश में काम करते हैं, एक तो बीच में उनको प्रमोशन चाहिए, सरकार को कुछ दिखाना चाहिए दिशा देने के लिए।
यस, हम्म, हाँ, बिल्कुल,
ये रिटायरमेंट के बाद जब झुकते हैं ना कोई भी ऑफिसर, तो बोलते हैं अभी मेरे तीन साल बचे, तो अभी ये तीन साल मेरे को आराम से निकलना है, तो वहाँ समाज का बहुत बड़ा नुकसान होता है।
हम्म, बहुत बड़ा नुकसान हो।
अभी ये साढ़े तीन साल उनके बचे, तो देशमुख साहब ज़्यादा काम नहीं करेंगे। गणेश जी देशमुख साहब जी वो काम कर रहे थे, ये दोनों दोस्त थे, कैसे मैंने उनको भी बताया था।
हम्म,
अभी लोग बोलते हैं कि सुधाकर शिंदे साहब आईआरएस से, आईआरएस मतलब ये महसूल का था, तो ये दोनों लेवल है, एक तो तुम आईआरएस बनते हो, एक तो आईएएस बनते हो, लेकिन वो आईएएस का है, वो उनकी एक रैंक रहती है।
हाँ हाँ हाँ। आईएएस बनते हो, यस यस यस।
ये क्या अभी रिटायरमेंट में आ रहे हैं ना, तो ये रिस्क नहीं लेंगे। जब तक आप रिस्क नहीं लेते, कोई भी रिस्क, अगर अब आपको एक बताता हूँ कि अगर सभागृह में कोई बात छूटी है तो वो वहाँ बताना चाहिए कि साहब ये नहीं होएगा, तो ये लोग नहीं करते।
हम्म तब तक आप बेहतर काम नहीं कर सकते। हम्म हम्म
ये सुधाकर देशमुख साहब ने करना चाहिए, उनसे बहुत अपेक्षा लोगों की है, लेकिन वो आए कोविड में, अभी कोविड में कोविड के अलावा उनको कुछ करने को टाइम नहीं मिलता, और ये जाते जाते तक वो रिटायर हो जाएंगे।
हम्म ये पनवेल का नुकसान कह सकते हैं इस तरह के। आ, आ, दोस्तों, जैसा कि देखा आपने, इस वक्त हमारे साथ आज के हमारे खास मेहमान थे फेस टू फेस के वरिष्ठ पत्रकार, निर्भीक लेख के संपादक, पनवेल संघर्ष समिति के अध्यक्ष Kantilal Kadu जी।
बहुत हो चुका है और आगे होने वाला है।
मैंने तमाम इनसे सवाल पूछे राजनीति के संदर्भ में, समाज सेवा के संदर्भ में, पनवेल के विकास के संदर्भ में और इस ऐतिहासिक नगरी रायगढ़ के संदर्भ में। आपने बहुत ही बखूबी इसका जवाब दिया, प्रखरता से जवाब दिया और जो आपका विजन है कि पनवेल को उस मुकाम पर ले जाना चाहते हैं कि पुणे और मुंबई के बीच में पनवेल का स्थान सर्वोपरि हो, तो हम उम्मीद करते हैं कि आपका जो ये विजन है, आपका जो सपना है, आपकी जो ये सेवा का संकल्प है, निश्चित तौर पर आने वाले समय में पूरा होगा। आज की इस बातचीत में बस इतना ही। अगर आपको ये हमारी आज की Kantilal Kadu जी के साथ बातचीत पसंद आई हो तो अपनी राय देना आप जरूर मत भूलिएगा। आप हमें संपर्क कर सकते हैं, आप हमें ईमेल कर सकते हैं। तो अब दीजिए हमारी पूरी टीम को इजाजत। अगली बार हम फिर किसी नई शख्सियत के साथ फेस टू फेस में दोबारा आपसे मिलेंगे। तब तक के दीजिए हमें इजाजत। नमस्कार।
धन्यवाद।
लेटेस्ट अपडेट और खबरों के लिए tv1india को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलें।